काकी मेरे पूरे पंख पे मेहन्दी लगाना और पेरों पे भी चील काकी मुझे तो सिंपल सी लगा देना जैदा भरी भरी ना लगाना और चील काकी मुझे तो बेल सी लगा दे मुझे वो ही पसंद है ऐसे सब पक्षी करवाचोत के लिए महली लगवा रही थी तभी रानो चुडिया भी आ जाती है काथी इन सब के बाद मुझे महली लगाना मैं लेट हो गई रानो तो पागल है तेरे पती को गई तस महिने हो गई अगर वो जिन्दा होता तो अब तक आ गया होता तुम करवाचोत का व्रत किसके लिए रखोगी गोरी आपको शरम नहीं आती जो ऐसे सुब दिन पर मेरे पती के बारे में उल्ता सीधा बोलती हो लो जी कर लो बात कोई मैं ही न थोड़े बोलती हो पूरा जंगल बोलता है तुम सब का मोबंद करा दो जो सच है वो बदल नहीं जाएगा गोरी चुप कर जाओ जो होना है वो तो होगा ही तुम क्यों रानो को परिशान करती हो काकी आप मुझे जल्दी जल्दी महनी लगा दे मुझे से इनकी बकवास नहीं सुनी जाएगी जो सच है वो तो बोला ही जाता है फिर चील काकी सब को जल्दी जल्दी महनी लगाती वो सब चले जाती है आखिर में रानो रह गई थी बेटी रानो तुन्दो से तेरी कोई बात हुई नहीं काकी चील मेरी कोई बात नहीं हुई और नहीं उनकी कोई चिठी आई पर इसका मतलब है तो नहीं वो दुनिया छोड़के चले गई चील काकी कुछ नहीं बोलती और रानो को भी जल्दी जल्दी महनी लगाती रानो अपने घहर आ गई थी और भगवान से प्राखना करती हे भगवान कल मेरे पती को घर भेज देना चाहे वो कहीं भी हो उनकी रक्षा करना मम्मा चलो हम बजार चलते हैं गोरी आंती तो कब की चले गई जग्गू भी साथ गया है हाँ बेटा चलो हमें मिठाई भी लानी है आपके पापा लंबे समय के बाद घर आएंगे फिर वो दोनो मा बेटी बजार जाती रानो अपने व्रत का सारा सामान खरेती वो घर आजाते हैं और तुन्नू चड़े का बेसबरी से इंतजार करते रानो कब तक रास्ता निहारती रहोगी तुन्नू नहीं आएगा गोरी अपना काम करो तुन्नू जी जरूर आएंगे हम जंगल छोड़के भाग थोड़े न जाएंगे देखते हैं तेरा तुन्नू कहां से आता है गोरी क्यो रानो को परिसान करती हो चलो अब अंदर चलो कालो गोरी को घर के भीतर ले जाता अब तो इंतजार करते करते रात से सबाय हो गई थी आज करवा चोथ था रानो ने भोके प्यासे वरत रखा था कबूतर जी तुन्नू अगर आसपास के किसी जंगल में गया होता तो हम सायद ढूड कर ला भी पाते लेकिन वो वदेश गया है हम करें भी तो क्या करें लूशी जी आपकी बातों से याद आया वदेश में मेरा दोस्त सीटू कबूतर रहता है उसे वहां गए तीन साल होगे मेरे पास उसको नंबर भी है पती जी जल्दी से उसे फोन करें हम विंती करेंगे कि वो तुन्नों को ढूंडने में कुछ मदद करें फिर कबूतर अपने दोस्त को फोन लगाता बगर कोई जवाब नहीं मिलता वो तो बार-बार फोन करता आखिर में फोन उठा लिया जाता सीटू दोस्त मैं इंडिया से हूँ तुम्हारा दोस्त चुलबुल कबूतर मुझे कहचाना हा यार तुझे कैसे भूल जाए बड़े दिनों बाद फोन किया जब तेरे पास नंबर था तो पहले क्यों नहीं किया यार सीटू एक बड़ी समस्या है तुम्हारी मदद चाहिए होगी ज़ार जान मांगोगे तो भूभी दे दूँगा बताओ क्या काम है फिर कबूतर टुन्नू चुड़े की उसे सारी कहानी बताता तुम मुझे अपने दोस्त टुन्नू का एक फोटो भेजो मैं अभी कुछ करता हूँ फिर कबूतर टुन्नू चुड़ा का फोटो भेजता सीटू कबूतर तुरंत ही पुलिस टेशन जाता और टुन्नू की च्छान भी निसरू करवा देता टुन्नू चुड़ा एक बहुत बड़े पक्षी के घर में नोकर का काम कर रहा था पलिस उसे डूंड लेती तुम इंडिया के पक्षी हो नाम टुन्नू है और यहां चुपके बैठे हो वहां तुमारे पतनी बच्चों का रोरो कर बुरा हाल है नहीं नहीं साहब मैं तो विदेश से पैसे कमा कर हर दो महिने में अपने घर जाता था हमारी कंट्री का नाम बदनाम किया माफ कर दो हवलदार जी कुछ लेदे के काम चला लो मैं जेल नहीं जाना चाहता पलिस उस अमीर पक्षी की कोई बात नहीं सुनती उसे जेल में डाल दिया जाता है और कानूनी तोर पर तुन्नू को उस पक्षी से दस लाक रुपे जुर्माने के तोर पर दिलाए जाते वो खुसी खुसी इंडिया की फ्लाइट में बैठ जाता है तुन्नू को तो अकने परिवास से मिलने की बड़ी खुसी थी इधर रानो कब से तयार होकर तुन्नू का इंतजार कर रही थी कबूतर जी रानो को बता दे बिचारी कब से तयार होकर बैठी है रहने दे लूसी अब बस कुछ ही देर बची है तुन्नू को ही आ जाने दे तुन्नू छुडा अकने जंगल पहुच जाता है वो मिठाई वाले के पास रुखता कौका दो किलो गुलाब जामन और दो किलो बर्फी दे दो फिर तुन्नो कबड़ो की दुकान पर जाता और रानों के लिए महंगी साड़ी लेता भाई साब जल्दी से पूर्व वाले जंगल चलो मुझे बहुत जल्दी है अरे भाईयो क्या तुम अकेले को ही लेकर चलो दो चार सवारी यार आने दो भाई साब मैं आपको पूरे पैसे दे दूँगा बस जल्दी से पूर्व के जंगल चलो फिर ओटो बाला पूरी सिपीड से ओटो चलाता और कुछ ही देर में पूर्व के जंगल पहुत जाता ये ले भाई 500 रुपे आपका धन्यवाद अच्छा पागल है धन्यवाद मुझे करना चाहिए मुझे थोड़ी दूर के 500 रुपे दे दिये पर छोड़ो मेरे तो 500 बन गे फिर टुन्नो जल्दी जल्दी अपने घर आता है रानो बिचारी तो छट पर बैठी हुई थी रानो अब चली भी जाओ टुन्नो कहां से आएगा देखो रात होने वाली है गोरी कवी ऐसे बोल ही रही थी तभी टुन्नो चड़ा आ जाता है गोडिया तो भाग के अपने पापा के गले लग जाती पापा आ गए पापा आ गए मम्मा देखो पापा आ गए रानो गोरी तुरंथी मुड कर देखती टुन्नो जी आ गए टुन्नो जी आ गए गोरी देखो मेरी पती टुन्नो आ गए वो भापकर नीचे आती और टुन्नो को देखकर आसपास के सभी पड़ोती पक्षी बाहिर आते कबूतर सब को पूरी बात बताता पता नहीं कैसे कैसे पक्षी रहते हैं बताओ सिर्फ अपना काम करवाने के लिए टुन्नो को बंद्ली बना कर रख लिया ये नहीं सोचा उसका अपना परिवार होगा मिठू अब वो जेल में है और मुझे उससे दसलाक रुपे दिलाए टुन्नो जी अब आपको कही नहीं जाने दूंगी जैसे भी हो यहीं रहकर गुजारा करेंगे हाँ हाँ रानो अब टुन्नो जाएगा ही क्यों पूरे दसलाक रुपे का बैग लाया है अब बुरे दिन भूलो और खुशिया मनाओ हाँ टुन्नो रानो सुबा से भूगी है बिचारी का वर्त खुलवाओ फिर रानो खुशी खुशी टुन्नो को देखकर अपना वर्त खोलती टुन्नो उसे मिठाई खिलाता और गिफ्ट में साड़ी देता अब रानो शुडिया तो बहुत खुश थी प्यारी दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो जिसे पहन कर मैं पूरे जंगल में नाचूं काऊं छूमूं नहीं गोरी दो लाक का हार मैं नहीं लापाऊंगा आप बिनाहार के ही करवाचोथ मनाने आपको अच्छी खासी तनख्वा मिलती है फिर भी पैसों की तंगी मैं अभी हिसाब जोडती हूँ आखिर फिजूल के पैसे जाका रहे हैं अरे गोरी कहां जाएंगे पैसे सब मेरे बैंक में हैं मैं ले आऊंगा आपका हार छोड़ो ये कापी पैन लेना मैं तो कहता है जुमके भी मंगालो और भी संदर लगोगी दनिया का सबसे अच्छा पती मेरा कालू बच गया गोरी के हिसाब से वरना कैसे बताता मैंने तसलाक रुपे संदरी पर खर्च कर दिये पापा पापा वहां खो गए मेरे लिए एक रिमोट से चलने वाली कार भी ले आना हाँ हाँ जग्गू बेटे मैं आपके लिए रिमोट से चलने वाली गाड़ी ले आँगा अब मुझे काम पे जाने तो दो वरना मेरा बॉस गुस्सा करेगा फीक है कालू जी आप जाएं और साम को जल्दी आना मुझे से ज़्यादा इंतिजार ना करवाना फिर कालू कववा अपना बैग लेकर ओफिस चला जाता है गोरी कववी तो खुसी से पागल हो रही थी पता तो चले आसपास के पक्षियों को मैं कितनी अमीर हूँ अभी जाकर सब को चड़ा के आती हूँ खास कर उस छोटी चड़िया को ऐसे कहकर गोरी कववी घर से चली जाती है और उसे रास्ते में कबूतर लूसी मिल जाते है लूसी कबूतर आप दोनों कहां जा रहे हो और इस बैग में क्या है गोरी कववी ये मेरी साधी का जोड़ा है रखे रखे थोड़ा फट गया है तो इसी को ठेक कराने दरजी के पास जा रहे हैं क्यालू सी बहेन आज साम को तुम ये ओल्ड और फटा हुआ लहेंगा पहनोगी इससे अच्छा तो कोई हाल ही में खरीदी हुई साड़ी पहन लेती गोरी दूसरों से तब बहुत पूछ लिया जरा अपने बारे में भी तो बताओ तुमने क्या क्या खरीदा है कबूतर मेरे कालू की तु कभी होड नहीं कर पाएगा धेर सारी सौपिंग की है मैंने और सबसे बड़ी बात आज साम को कालू मेरे लिए डाइमिंड का हार लाएगा खेर छोड़ो तुम बताओ आज तक लूसी को कोई गिफ्ट भी दिया है या नहीं क्या सच गोरी कालू भाई या दो लाग का हार लाएगे आपके लिए और नहीं तो क्या मैं जूट बोल रही हूँ भरोसा ना हूँ तो खुद ही देख लेना जब मैं साम को पहन कर अपना बिरत खोलूंगी लूसी चले यहां से हमें काफी देर हो गई है कहीं दरजी वाला दुकान बंद करके चलाना जाए नहीं कबूतर जी हम दरजी के पास नहीं जाएंगे बलकि लहंगों की दुकान पे जाएंगे मैं अपने लिए नए जमाने का लहंगा खरीदूंगी नहीं पहनूंगी यह पुराना ओल्ड फटा हुआ लहंगा यह गोरी की बच्ची हमेंसा तपक जाती है और मेरा काम खराब करके जाती है अच्छे खासे पैसे बच रहे थे और नहीं ऐसे कबो तरलूसी को लेकर चला जाता है अब जाती हूँ चड़िया के पास उसे बताए बगेर तो मेरा जी नहीं मानेगा मगर इस वक्त वो कहां मिलेगी हाँ नदी पर जाती हूँ वहीं बैठी होगी गोरी कवी रानो को ढुणते हुए नदी पर पहुँच जाती है वहाँ चड़िया अकेले चुपचाप बैठी हुई थी रानो चड़िया कालू मेरे लिए पूरे दो लाग का हार लाने वाला है साम को मैं तो वही पहनूँगी तुम क्या पहनोगी हाँ गोरी मैंने भी अपने लिए एक हार खरीदा है और मैं साम को वही पहनने वाली हूँ अरे वाँ सोने या हीरे का कौन सा हार खरीदा है तुमने ना सोने का ना हीरे का मामूली सा तांबे का हार है क्या कहा तांबे का नौकल हार मैंने तो सोचा कोई महेंगा हार लाई होगी मैं भी किस से पूछने लगी तुम गरीबों की कहां इतनी आउकात जो टाइमिंड का हार खरीद सको गोरी घर की परस्तिती देखकर खर्चा किया जाता है और वैसे भी मुझे दो लाग का हार पहनने का कोई सोक नहीं तुन्लू जी जितना भी कमाते है मैं उसी में खुस हूँ जब जेब में सोक पूरे करने के पैसे ही ना हो तो ऐसी बाते करना ही बहतर है तुमारे लिए ये बोलकर गोरी कवी वहां से चली जाती है गोरी तो दो लाग के हार की बाते सभी पक्षियों को कहती फिरती है और इदर कालू कवा चिंता में था सकल की न सूरत की और फरमाई से दो लाग का हीरे का हार मैं कहां से लाओं इतना महेंगा हार मेरा बैंक तो खाली पड़ा है खाली आइडिया मैं साम को घर ही नहीं जाओंगा ऐसे सोचकर कालू कव्वा घर नहीं जाता, वो सराब के ठेके पर रुक जाता है, उसे वहाँ अपना पुराना दोस्त धूरा कव्वा मिल जाता है, वो दोनों एक दूसरे को खूब सराब पिलाते हैं, मैं जल्दी जल्दी तियार हो जाती हूँ, कालू जी भी आते ही होंगे ऐसे कहकर गोरी खुसी खुसी तयार होती है, इधर कालू कव्वा मजे से अपने दोस्त के साथ बैठा हुआ था, औरे दोस्त कालू लगता है तुझे कोई बड़ी समस्या है, तभी तो सराब सराब पिये जा रहे हो, पूरा अभी तक तेरी साधी नहीं हुई ना, इसलिए तु मेरा दुख नहीं समझ पाएगा, मेरी पतनी गोरी एक नंबर के चंट चालाख है, लेकिन आज मैं भी उसे अच्छा पागल बनाऊंगा, वो कैसे कालू? आज करवा चात है, बोल रही थी दो लाख का हार लेके आना, पैसे क्या मेरे सर पे उगते हैं, जो फरमाई से पूरी करता रहूं, आज पूरी रात यहीं रहूंगा, और करने दो गोरी को इंतजार, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता, रात काफी हो चुकी थी, चांद भी निकलाया था, रानों और बाकी पक्षियों ने अपने करवा चौत का वरत खोल लिया था, जगू बेटा, और दिन तो तेरे पापा साम पांच बजे आ जाते थे, मगर आज क्या हो गया, ममा ममा मैं पापा के दफ्तर जाके देखूं, कहीं काम में तो नहीं फसे, नहीं बेटा, अभी रात बहुत हो गई, रात के अंधेरे में आप उड़ने ही पाऊगे, गोरी आप अभी तक कालू को बेजती हूँ, वो कालू को कहीं न कहीं से ढूड लाएंगे, फिर रानो चड़िया अपने पती को कालू को ढूडने भेज देती है, तुन्नू चड़े को कालू कवा बैठा दिख जाता है, कालू बहुत नसे में था, तुन्नू उसे सहारा देते हुए घर लाता ह कालू जी, मेरे कालू जी को क्या हो गया, गोरी कुछ नहीं हुआ आपके कालू को, जराप पानी मारें इसके चहरे पर, गोरी कालू के उपर पानी डालती है, कालू हडबडाते हुए होस में आता है, उठे कालू जी उठे, आज करवा चोथ हैं, मैंने आपकी लंबी उमर क लिए व्रत रखा है मेरा व्रत पूरा करें नहीं नहीं भूरे में घर नहीं जांगा तो नहीं जांगा तुम मेरे पीछे मत पड़ो छी कालू जी छी आपनी स्राप पी रखी है आपके मुझे पू आ रही है गोरी कवी कालू नशे में धुत है वो हम सब को पहचान भी नहीं पा रहा हाँ गोरी कालू अब घर में है अब अपना करवा चोथ का वरत पूरा करें और जो भी बात करनी है वो सुभा कर लेना चुडिया की बात मानकर गोरी कालू को देखते हुए करवा चोथ का वरत खोलती है मगर कालू का ववा तो नसे में आखे बंद कर लेटा हुआ थ गोरी धन्यवाद की कोई जरूरत नहीं मैं आपसे कभी गुस्ता नहीं थी और नहीं कभी होंगी अब जाओ कुछ खालो सुबा से भूंकी हो इस तरह से गोरी का करवा चोथ वरत पूरा होता है वैसे आप अपने करवा चोथ पर कौन से रंकी साड़ी पहनने वाली हो हमें कम गोरी यही जोना हम इनके पास चल के देखें मैं नहीं जाओगी अब तो सीधे रानो से ही बात होगी वो गड़ी अपनी बेटी की तारीफ करते नहीं थकती फिर गोरी कभी तुरंत ही रानो चड़िया के पास जाती है रानो कुडिया को स्कूल भेजना बंद कर दे मुझे तेरी बेटी के चाल चलन अच्छे नहीं लगते आप ऐसी बाते क्यों करती हो गोरी मैंने अपनी बेटी को अच्छे संसकार दिये हैं धरे के धरे रह जाएंगे सब संसकार जब गुडिया दूसरे जंगल के पक्षी के साथ भाग जाएगी आपको ऐसी बाते सोबा नहीं देती आखिर आपकी भी तो एक बेटी है फिर आप मेरी गुडिया के बारे में ऐसा क्यों बोलती हो रानो तुझसे तो कुछ कहना ही बेकार है जब तेरी बेटी पूरी जंगल की नाक कटवा देगी फिर याद करना गोरी ने क्या कहा था गोरी कव्वी इस तरह से रानों क खूब सुना कर चली जाती है सकूल की छुटी का समय हो जाता है गोरी कव्वी की बेटी कोकी और गुडिया से लोट रही थी गुडिया चल जल दी आज मुझे गट्टू कव्वे ने पिजे की दुकान पे बुलाया है वो मेरा इंतजार कर रहा होगा कोकी मैं नहीं जाने ममा ने किसी अंजान के साथ खाने पीने को मना कर रखा है गुडिया तु यहां भी ममा की बात लेकर बैठ गई अब चल जल दी से मेरे साथ वरना मुझे लेट हो जाएगा कोकी गुडिया को सोचने का मौका नहीं देती और उसका बैग उठा कर भाग जाती है फिर गुडि कोकी से घर चलो फिर व्यहेदोन फीजा खाकर अपने अपने घर चली जाती है कोकी आज आपने इतनी देर कहां कर दी अपनी ममा की बात सुनकर कोकी घबरा जाती है ममा आज वह गुडिया ने रास्ते में कुछ खरीदा था बस उसी के चक्कर में लेट हो गई मैंने कितनी बार कहा है उस गुडिया से दूर रहा कर पर तू भी मेरी बात नहीं सुनती आइंदा उस गुडिया के साथ तुझे देख ना लूँ इस तरह से गोवी कवी कोकी पर बहुत गुसा करती है अगले दिन गुडिया कोकी को बुलाने घर आती है यारी गुडिया तियार तो ऐसे कोई है जैसे अपने पापा की साधी में जा रही है आज तो चली जा आज के बाद मेरी बेटी के साथ दिख्मत जाना गुडिया कुछ नहीं बोलती फिर कोकी के आते ही वो स्कुल चली जाती है गोरी और लुसी तब ऊतरी सब्जी लेने बजार जाती हैं रास्ते में गोरी कव्ली तो बस गुडिया की ही चुगली किये जाती है। एक नमबर की फराणिया लगती है मुझे उपर से सुरंख लाल होट मैंने तो मणा कर दिया आज। सो तो है गोरी, रानो गोडिया को जरा भी नहीं डाटती। वो दोनों ऐसे बाते कर रही थी। रानो चडिया उनके पीछे-पीछे सारी बाते सुन रही थी। लूसी बहन, आप भी मेरी बेटी के बारे में ऐसी बाते करती हो। गोरी का तो मुझे पहले से ही पता था। रानो, तुमें हमारी बात बेशक बुरी लगें। परन्तु गोरी एकदम सही कहती है, आखिर गोडिया इतना सस्सवर के सिकूल क्यों जाती है। लूसी, जब गोडिया का जनम हुआ था, तब आप तो थी मेरे घर। और आप ही ने कहा था, रानो, बेटी बेशक हुई हो, पर चांद सी सूरत है इसकी, अब आप भी गोरी की बातों में आकर जूट बोलती हो, मेरी बेटी कुछ नहीं लगाती, वो जनम से ही सुन्दर है। लूसी के बोलने से पहले ही गोरी कवी बोल पड़ती है। जब बात अलग थी, छोटी बच्ची थी जब वो, लेकिन अब मैं कहती हूँ, कोई अपने जैसा गरीब पक्षी देखकर उसकी साधी कर दे, अगर ये भी खुद ने कर लिया, तो सारे जंगल के पक्षी मूद खाने लाइक नहीं रहेंगे। गोरी, आपकी कोकी भी तो मेरी गुडिया के संकी है, फिर आप क्यों नहीं कर देती हैं उसकी साधी। मेरी बेटी के पिता, मामा, भाहिया सब हैं, तुमारा कौन है, जिसका गुडिया डर करेगी, हमारी ही बदनामी कराएगी तेरी गुडिया। ऐसे बोल कर वो दोनों वहां से चली जाती हैं, रानोत बस रोए जा रही थी, वो उदास मन से अपने घार आती है। ममा, आप इतना उदास क्यों हो, कुछ हुआ है, नहीं गुडिया, कुछ नहीं, बस ऐसे ही, आप बताएं सकूल में दिन कैसा रहा। बहुत अच्छा ममा, आज मैंने टेस्ट में पूरे 20 में से 20 नमबर लिये, टीचर ने मुझे खूब सा बहसी दी, ऐसे ही मन लगा कर पढ़ाई करना मेरी बच्ची, हमेशा बुरे कामों से दूर रहना, और पढ़ लिक कर मेरा नाम रोसन करना। रानो ऐसे अपनी बेटी को समझा रही थी, और गोरी कव्वी तो हरियाली से चुगलियों में व्यस्त थी, ऐसे ही समय बीटता है, अब गुडिया कोकी अलग-अलग सकूलों में जाने लगी थी, कोकी की गट्टु कव्वे के साथ की हुई दोस्ती प्यार में बदल जाती ह और वह दोनो नभी किनारे छिट-छिट कर बाते कर रही थे, गट्टु साथी तो मैंने आप से ही करनी है, जल्दी से कुछ सोचो, वरना ममा मेरी साथी कहीं और तैकर देगी, कोकी आपको तो पता है, मेरे पास कुछ नहीं, घर नहीं है, मैं तो यहाँ किराय पर रहता हू फिर आपको लेकर कहां जाँगा, दूर, हम साधी करके कहीं दूर चले जाएंगे, परन्तु इतने दिनों की दोस्तिकों में तूटने नहीं दूंगी, तो ठीक है, मैंने भी फैसला कर लिया, हम आज ही जंगल छोड़ कर दूर चले जाएंगे ऐसे बाते कर वे दोनों साधी करके जंगल छोड़ जाते हैं, इधर गोरी कवी तो बहुत खुस थी, क्योंकि आज वो कोकी का रिस्ता पका करके जो आई थी रानो, मैंने तो अपनू देटी का रिस्ता एक अमीर खांदान में कर दिया है, तुम बैटी रहो पंक पे पंक रखे ऐसी बात नहीं है गोरी, कोकी की पढ़ाई खत्म होते ही मैं भी भला पक्षी देखना सुरू करूंगी तू क्यों करेगी इसके सादी, तूने तो कसम खा राखी है, पूरे जंगल की नाप कटवाने की ऐसे सुना कर गोरी कवी फिर से चली जाती है, मम्मा चडिया फिर से उदाथ हो जाती है गोरी कोकी को खुस खबरी सुनाने के लिए बेसबरी से इंतजार कर रही थी लेकिन कोकी को साम हो जाती है, परंतु वो घर नहीं लोटती जगू के पापा, कोकी आज घर नहीं लोटी, जरा चल के देखें सकूल में फिर वहें दोनों सकूल जाते हैं लेकिन वहां तो ताला लगा था वो सब जगा खोजते हैं फिर मंदिर के पुजारी पक्षी से उन्हें सब पता चलता है कैसे वो दोनों साधी करके चले गई हाए में लुट गई बरबाद हो गई कालू जी आखर मेरी बेटी ने ही नाक कटा दी गोरी मुझे तो विस्वास ही नहीं होता आखर हमारी बेटी हमें छोड़के चली गई धिरे धिरे बात पूरे जंगल में फैल जाती है और गोरी कवी की चर्चा होने लगती है गोरी आप तो हमेशा ही गोडिया के बारे में भला बुरा बोलती थी लेकिन यहा तो उल्टा ही हो गया हाँ तुमारी बेटी ने पूरे जंगल में हमारी बदनामी करा दी अब दूसरे जंगल के पक्षी हमें जीने नहीं देंगे हमेशा ताना मारेंगे इनके जंगल की बेटी भाग गई गोरी तो किसी से कुछ नहीं बोलती बस सब की सुने जा रही थी वो बहुत सर्मिंदा थी तभी कोकी की खबर सुनकर रान उचडिया भी आ जाती है गोरी बहन कभी अपने खुद के घर में भी ध्यान दिया होता अब पता चला दूसरों के बच्चों से जाएदा अपने बच्चों पर ध्यान देना चाहिए तो प्यारे दोस्तों इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है दूसरों के घरों में जहाकने से पहले खुद के घर में भी देखना चाहिए आपका धन्यवाद जंगल में बहुत तेज बारिस हो रही थी सभी बक्षियों को डर था कि इस घनगोर बारिस में उन्हें कोई नुकसान ना हो जाए लूसी जी मुझे तो बहुत डर लग रहा है कहीं इस तेज तूफान में हमारा घोंसला ही ना तूट जाए कभूतर जी अगर हमारा घोंसला तूट भी जाए तो आप मुन्ने का साथ न छोड़ना उसे कस्कर पकड़के रखना कालू जी लगता है आज हम पक्षियों की कहर की रात है तभी तो ये तेज तूफान और बारिस बढ़ते ही जा रहे हैं गोरी चिपचाप घोंसले में बैठी रहो ऐसे बाते करके मुझे और मत डराओ मैं पहले से ही बहुत डरा हुआ हूँ जबसे बुलबुल के गोंसले तूटने की खबर मिली है और मुझे अब अपने गोंसले का डर लग रहा है नाना कालू जी हमारे गोंसले को तो कुछ नहीं होगा क्योंकि आपने काली घास के तिनके मिला कर गोंसला बनाया है और काली घास के तिनके बहुत मजबूत होते हैं गोरी मुझे माफ कर दो तेज गरमी के कारण मैं काली घास को नहीं डूड सका और यूँ ही पीली घास से घर बना दिया या कहा आपने काली घास के तिनके भी नहीं मिलाएं अब तो हमारा घौसला जल्दी ही तूटेगा जीतो करता है के अभी तुमें घौसले से बहार निकाल दूँ गोरी अगर हमारा घौसला तूट गया तो हम टूनी चडिया के घर चले जाएंगे उसका घौसला बहुत मजबूत है उसने पूरा घौसला काली तिनकोसे बनाया है इस तरह से कालू गोरी तो बहुत परेसान हो रहे थे और इधर टूने चडिया सुकून से अपने घौसले में बैठी हुई थी अच्छा हुआ जो मैंने पूरा घौसला काली घास के मजबूत तिनकोसे बनाया अब मुझे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है मैं आराम से अपने अंदे के साथ रह सकती हूँ चिडिया ऐसे सोच ही रही थी फिर थोड़ी देर बाद चिडिया के घोंसले पर कबूतर का परिवार आता है अरे कबूतर भाया क्या हुआ और आप रो क्यों रहे हो और लूसी बहन कहा है चिडिया बहन एक तेज हवा के जोके से हमारा घोंसला उड़ गया मैंने मुन्ने को तो कसके पकड़ लिया परंतु लूसी नीचे पड़े पत्थर पर जा गिरी और वो खून से लत्पत है इतना कहकर कबूतर और मुन्ना जोर जोर से रो पड़ते हैं और चिडिया तो समझ जाती है के लूसी अब इस दुनिया में नहीं है आप रोईये मत और गोसले के अंदर आ जाएए वरना कोई तहनी आपको लग जाएगी चिडिया बहन कहीं हमारे बजन से आपके गोसले को कोई नुकसान तो नहीं होगा नहीं नहीं मेरा गोसला इतना भी कमजोर नहीं है वो हम सब के बजन को जहल लेगा अब आप अंदर आएए फिर कबूतर अपने बेटे को लेकर चिडिया के गोसले में चला जाता है कालू जी हमारा गोसला तो जोरो से हिल रहा है लगता ही ये अब तोटने वाला है हाँ गोरी अगर अपनी जान बचानी है तो अभी इस गोसले से भागो वरना हमारे साथ कुछ भी हो सकता है कामचोर कालू कहीं के अगर काली घास के मजबूत तिन के लिए होते तो गोसला इतनी जल्दी नहीं तूटता गोरी अब मेरा पीछा छोड भी दो और यहां से भार निकलो फिर बाद में मत कहना कि मुझे चोड लग गई वो दोनों अपने गोसले में से निकल कर बैठे ही थे के तब ही उनका गोसला बीच में से तूट कर गिर जाता है अब क्या इस तोटे गोसले में रहने का इरादा है अब चलो टोने चडिया के पास फिर वो दोनों भी तेजी से उड़ते हुए चडिया के गोसले पर चले जाते हैं अरे कालू गोरी या आपका भी गोसला तूट गया है हाँ चडिया परन्तु आपको कैसे पता के हमारा गोसला तूट गया और अब हम दोनों आपके गोसले में रहने आए हैं अब जल्दी से हमें अंदर ले लो फिर चडिया कालू गोरी को भी गोसले के अंदर बुला लेती है ओय कभूतर क्या तेरा गोसला भी तूट गया है जो चडिया के घर में हो हाँ गोरी को भी हमारा गोसला तेज हवा में उड़ गया और लूसी जी हमें छोड़ कर चली गई उनकी मौत हो गई अरे रे ये तो बहुत ही बुरा हुआ जो लूसी बहन की मौत हो गई अभी तो मुन्ना छोटा है, विचारा अपनी मम्मा के बिना कैसे रह पाएगा गोरी मैं अपने बेटे का पूरा ध्यान रखूँगा उसे एक पल के लिए भी अपने से दूर नहीं होने दूँगा ऐसे बाते कर वो सबी चुप हो जाते हैं और थोड़ी देर बाद तूनी चडिया उनसे कहती है साथियो आप ये दाना खालो, आप सबको भूख लगी होगी हाँ हाँ तूनी चडिया क्यों नहीं, भूख तो बड़ी तेज लगी है हमें अच्छा किया जो आपने पहले से ही भोजन जमा कर लिया कालू और गोरी कवई तो बिना कुछ सोचे समझे ही चडिया का दाना खाने लगते हैं परन्तू कबूतर दाना नहीं खाता कबूतर भाया, आप भी दाना खालो, और मुन्ने को भी खिला दो नहीं नहीं चडिया, मैं ये दाना नहीं खा सकता आपने इसे बड़ी महनस्ते जमा किया है अगर हम आपका सारा दाना खतम कर देंगे तो आप क्या खाओगी ओहो कपूतर अब चड़िया के गोंसले में रुके हैं तो दाना भी यहीं खाएंगे इस तेज तूफान बारिस में अपना दाना तो खोज नहीं सकते गोरी आपने सही कहा इस खराब मोसम में दाना तो हम नहीं खोज सकते परन्तू चड़िया ने हमें अपने घर में रखा ये क्या कम है जो उसका भोजन खतम करके उसकी समस्या और बढ़ा दें अब जैसी भी आपकी रिक्छा अब हमने तो भोजन खा लिया है चड़िया के घौसले में रहना कालू गोरी को तो बहुत पसंद था वो चड़िया का भोजन खाते हैं और सो जाते हैं लेकिन कबूतर को तो चिन्ता हो रही थी क्यांकि अब चड़िया का घौसला भी हिलने लगा था चुडिया बहन मुझे लगता है आपका गोंसला हम सब के बजन को नहीं जहल पा रहा गोंसला हिल रहा है मुझे तो डर है कहीं ये भी तूट ना जाए कबूतर भाया अब इसका कोई उपाय बताओ परना हम सब मसीबत में पढ़ जाएंगे इसका एक ही उपाय है मैं मुन्ने को लेकर गोंसले से बाहर जाता हूँ फिर सायद वजन कम होने से गोंसला ना तूटे नहीं कबूतर भाया आपके साथ छोटा बच्चा है ऐसे मैं आप कहा जाओगे मैं कालू भाया को जगा देती हूँ वो ही गोंसले से बाहर चले जाएंगे नहीं चुडिया रहने दो ये दोनों यहां से कहीं नहीं जाएंगे मैं ही चला जाता हूँ और कहीं अपना ठिकाना खोज लूँगा ये कहकर कबूतर अपने बेटे को उठाता है और गोंसले से बाहिर चला जाता है देर रात भी हो जाती है तूफान का आना और भी तेज होता जा रहा था ये कालू गोरी तो जब से आए हैं तब से सोई ही जा रहे हैं इनको जरा भी फिक्र नहीं है कि मेरा ग्हुंसला भी हिलने लगा है ऐसे सोचते हुए चिड़िया तूफान के रुकने का इंतजार करते हुए सो जाती है और तभी जोरदार तूफान आ जाता है और चडिया का घौसला भी तिनके तिनके में बिखर जाता है वो सब जमीन पर आकर गिर जाते हैं अरे बापरे ये क्या हुआ हम सब जमीन पर कैसे गिरे गोरी चडिया का मजबूत घर भी तूट गया है और हम सब जमीन पर गिरे है हे भगवान अगर मैं नहीं सोती तो मेरा अंडा भी नहीं फूटता मेरी गलती के कारण मेरा बच्चा दुनिया में आने से पहले ही मर गया चलो कालू जी हम किसी और पक्षी के घर चलते हैं अब यहां रहकर क्या करें यह कहकर कालू गोरी तो वहां से चले जाते हैं और चडिया तो अपनी फूटे अंडे को देख कर रो रही थी के तबी वहां पर कबूता राता है उसके सर पर बांस का गठर रखा था चडिया बहन रोना बंद करो मैंने भी अपनी पतने को खोया है इस तेज तूफान में और मैं जानता था कि आपका गोंसला भी तूट जाएगा इसलिए मैं यह बांस लेने गया था दूर के जंगलों में लेकिन कबूतर भाया आपने मुझे यह सब पहले क्यों नहीं बताया मैं भी आपके साथ चलती और अपना घर भी बांस का बना लेती अरे चड़िया मैंने आपको इसलिए नहीं बताया था कि आपको अपने अंडे के पास रहने की जैदा जरूरत थी और यह बांस तो मैं आपके लिए भी लाया हूँ सबसे पहले आपका ही घर बनेगा कबूतर भीया आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर चड़िया और कबूतर बांस का घर बनाना शुरू करते हैं काफी देर के बाद उनका बांस घर बन कर त्यार हो जाता है चलो कबूतर भहिया अब हम बास के धर के अंदर जाते हैं क्योंकि तेज टूफान के आने की संभावना बढ़ रही है चुडिया अगर दुवारा से कालू और गोरी आप से मदद माउने आएं तो साफ इंकार कर देना उन्हें भी तो पता चले कि मुसीबत के समय में दोस्तों का साथ नहीं छोड़ना चाहिए जैसे वो दोनों आपको मुसीबत में छोड़ कर भाग गए थे हाँ कबूतर भहिया वो दोनों तो बहुत बुरे हैं घोसला तूटने पर मुझे अकेला छोड़ कर चले गए अब मैं भी उनको बास घर में नहीं आने दूँगी ऐसे बाते कर वो तेनों अपने नए बास घर में चले जाते हैं और बिना तूफान के डर से बास घर में रहते हैं